तो फाइनली दोस्तों इडियन पोस्ट पेमेंट बैंक की तरफ से एक बहुत बड़ी गुड़ निकल के आ रही है अगर आप लोगों को यहाँ पर UPI वर्क नहीं कर रहा है और आप लोगों के यहाँ पर यहाँ पर पैसे वापस नहीं दे रहा है आपके इंडियन पोस्ट प परकासे वह वापस आएंगे और जिनके पैसे कट गए उनको किस परकास इनके पैसे वापस मिलने वाले हैं तो फूल इंफर्मिशन इस वीडिये के अंदर आपको दूँगा चलिए एक वीडियो स्टाट करते हैं आप लोगों को बताते हैं आपके इप इंडियों पॉस्ट बैंक के बारे में एक new update आपको क्या देखने को मिल रही है वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप से चोट सी request से इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को जो information देने वाला हूँ उसको आप लोग ध्यान से देखना अगर आप लोग फर्स टम चैनल को विजट करें तो चैनल को सस्क्राइब के भी ना मत जाना और वैल आइकन कोल पे सेट कर लेना ताकि आने वाले समय में आपको इसी तरह के व्यूडियो लेटि कॉंटेंट देखने को मिलते रहे मेरे यूटूब चैनल पर अब बात करते हैं कि आप लोगों को यहां पर इस तरह की का प्रोब्लम देखने को मिल रहे हैं अब जब भी आप लोग यूपियाई कर रहे हैं या फिर किसी को पैसे ट्रांसफर कर रहे हैं आपके पैसे कट जा रहे हैं आपके अकाउंट से बढ़ दूसरे बंदे के अका यहाँ पर जिसे मैं Twitter account पर जाता हूँ, Twitter पर जाने के बाद मैं यहाँ पर Indian Post Payment की जो ओफिसल वेब साइट है, उसके ओपर यहाँ पर आप लोगों को दिखा हूँ, IPBB लिक्के सच करता हूँ, तो यहाँ पर जो Indian Post Payment Bank की जो ओफिसल वेब साइट है, उसके ओपर मैं जाता हमारे को यहाँ पर एक notice देखने को मिल रहा, important notice, due to technical issue, UPI server will not be available, यानि के आप लोगों को इन्होंने बोला है कि आप लोगों को technical issue देखने को मिल रहे है, आपको UPI service not available वाली problem आपके Indian Post Payment Bank के ऊपर देखने को मिल रहे है, और यह जो problem है, आप लोगों की आज 4 बजे तक fix कर दी जाएगी, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर साफ साफ बताया गया है, तीन अपरेल 4 पीम, we regret to invoice case and request to you beer 20, यानि कि इन्होंने बोला 4 बजे तक आपकी जो problem यहाँ पर 100% solve हो जाएगी, तब तक आप लोग फोड़ा wait करे, तो यह बहुत ही अच्छ आपकी जो problem है हाँ पर sort हो जाएगी,